हेलो स्टूडेंट, स्वागत है सभी का यूट्यूब चैनल सृष्टि the future में। स्टूडेंट, आज हम 27 जनवरी current affairs के जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन होते हैं उन्हें देखेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 25 जनवरी 2023 को कितने भारतीय तटरक्षक कर्मियों को तटरक्षक पदक प्रदान किए? तो ये किए हैं 6। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 25 जनवरी 2023 को केंद्रीय गृह मंत्री ने पद्म विभूषण के लिए कितने नामों की घोषणा की? तो ये की गई है 6। जो ये पद्म पुरस्कार होते हैं वो गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर प्रतिवर्ष घोषित किए जाने वाले भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मानों में से एक होते हैं। ये कब? गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार लक्षित 19.3 करोड़ घरों में से कितने प्रतिशत घरों में जल जीवन मिशन के तहत कवर किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा 56% घरों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे उसके शानदार प्रदर्शन के लिए वर्ष 2022 के लिए ICC T20 cricketer of the year चुना गया है? तो ये चुना गया है सूर्य कुमार यादव को। सूर्य कुमार यादव ने 2022 में जो 31 T20 match खेले गए हैं उनमें 1164 रन बनाए हैं। कितने? 1164 31 T20 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने विभिन्न स्टॉक्स में स्वचालित रूप से चार्ट पैटर्न की पहचान करने के लिए भारत का पहला AI संचालित स्क्रीनिंग तंत्र लॉन्च किया है? तो ये किया है स्टॉकेज ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, म्यांमार और दक्षिण चीन से वियतनाम तक अपनी पूर्व ज्ञात श्रेणियों से लुप्त होने वाली एक स्वेलटेल तितली को भारत में पहली बार किस राज्य में देखा गया है? तो ये देखा गया है अरुणाचल प्रदेश में। अब अरुणाचल प्रदेश से क्वेश्चन बनता है, अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू। यहाँ के राज्यपाल कौन है? तो यहाँ के राज्यपाल हैं VD Mishra. और पूछ लिया जाता है यहाँ लोकसभा सीटें कितनी हैं?
लोकसभा सीटें 2 हैं और राज्यसभा सीटें 1 है। और यहाँ जिले कितने हैं? तो यहाँ 25 जिले हैं। और यहाँ से एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है जो ज़्यादातर एग्जाम में पूछ ही लिया जाता है, वो है कि नामदफा राष्ट्रीय उद्यान, उसके बारे में पूछ लिया जाता है। तो नामदफा राष्ट्रीय उद्यान भी अरुणाचल प्रदेश में ही है। नामदफा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। और एक और राष्ट्रीय उद्यान है मेलिंग, मेलिंग राष्ट्रीय उद्यान। ये दोनों राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। नामदफा राष्ट्रीय उद्यान ज्यादातर एग्जाम में पूछा जाता है ये कहाँ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नई दिल्ली में इंफ्रास्ट्रक्चर कमेटी के समूह की 10वीं बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो ये की है नितिन गडकरी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Gujarat cooperative milk marketing federation Amul के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है सामल भाई बी पटेल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के अनुसार जनवरी 2023 में वनडे रैंकिंग में भारत की रैंक क्या है? तो इसमें भारत की पहली रैंक है। ये जो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद है ये क्या है? ये है क्रिकेट का वैश्विक शासी निकाय। और ये जो आईसीसी है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 15 जून 1909 में। आईसीसी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद की शॉर्ट फॉर्म है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर में उत्तर भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सौर ऊर्जा परियोजना का उद्घाटन किया गया है? तो ये किया गया है चंडीगढ़ की। स्टूडेंट, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब।